हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो एक ऐसी business opportunity के बारे में है कि अगर आप उस बिजनेस को करते हैं तो समझ लीजिए आप भी हाई नेटवर्क इनकम में आ सकते हैं। तो बिजनेस क्या है? F L B, fly light business opportunity. आज ऐसी ही business opportunity के बारे में बात करने वाला हूं मैं। आपको पता है लाइफस्टाइल इंडस्ट्री जो है ना, वहां पर पैसे की कोई कमी नहीं। अब लाइफस्टाइल में बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे फैशन लाइफस्टाइल हो गया या आपका रेजिडेंशियल लाइफस्टाइल, आप अपने घर को कैसे डिजाइन करते हैं, कैसे डेकोरेट करते हैं, कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं। अगर आप देखें तो आज चारों तरफ या तो नया कंस्ट्रक्शन हो रहा है या रिनोवेशन का काम चल रहा है। आप देखिए आपके इलाके में बहुत जगह कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लोग हैं, जब उनकी बाइंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ जाता है, तो बहुत सारी चीजें उनके लिए आउटडेटेड हो जाती हैं, तो वहां वो रिनोवेशन करना शुरू करते हैं। आप देखिए आपके चारों तरफ घर, मकान, कोठी, फ्लैट, विला, फार्म हाउस और बंगलों का या तो कंस्ट्रक्शन हो रहा है, नया बन रहा है, या रिनोवेशन हो रहा है। मतलब लोग आउटडेटेड चीजों को हटा रहे हैं और नया घर बना रहे हैं, नया बंगला बना रहे हैं, नया फार्म हाउस बना रहे हैं, कोठी बना रहे हैं। जब भी इन जगह पर कंस्ट्रक्शन चलता है तो यहाँ पर लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स की सबसे ज्यादा डिमांड होती है। अभी लाइफस्टाइल प्रोडक्ट क्या है? एक घर बनने में क्या क्या चीजों की जरूरत होती है? सैनिटरी से संबंधित, इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित, फर्नीचर से संबंधित, या modular kitchens, bathroom vanities, wardrobes, storage cabinet और स्टील इंटीरियर और स्टील एक्सटीरियर भी। आप देखिए जो भी मॉडर्न बिल्डिंग बन रही है ना आज के समय पर, जो बेहतर कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं वो बढ़िया से बढ़िया मॉड्यूलर किचन लगा रहे हैं, बहुत अच्छी बाथरूम वैनिटीज। पहले कहते थे ना बाथरूम को इतना तवज्जो नहीं दी जाती थी घर में, लेकिन आज बाथरूम भी एक ऐसी जगह बन चुका है जहां पर लोग सबसे ज्यादा इन्वेस्ट करना शुरू कर रहे हैं। ऐसे ही वार्डरोब्स, वार्डरोब्स क्या, स्टोरेज कैबिनेट्स या एलमीराज भी आप कह सकते हैं। लोग अपने बेडरूम में, ड्राइंग रूम में, पूरे घर में जहां भी स्टोरेज कैबिनेट या वार्डरोब्स बना रहे हैं, वो भी एक हाई क्लास वार्डरोब बना रहे हैं ताकि उनके जो महंगे कपड़े हैं वो सही तरीके से स्टोर हो सके, उसमें किसी तरह की प्रॉब्लम ना आए। इसके अलावा स्टील इंटीरियर, आज बहुत सारा काम ना घर में स्टील का करवा रहे हैं लोग, एक्सटीरियर भी स्टील का करा रहे हैं, गेट, ग्रिल, रेलिंग सब कुछ स्टेनलेस स्टील में कन्वर्ट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि अगर वो वुड का ये काम कराते हैं ना तो उसकी दो बड़ी प्रॉब्लम है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि धीरे धीरे समय समय के बाद उसमें टर्माइट लगना शुरू हो जाएगा, टर्माइट लग जाएगा तो वो वुड सारा का सारा वेस्ट हो जाएगा। और देखा गया है कि किचन में तो खासकर लोगों का टर्माइट लग जाती है और फिर उनको किचन दोबारा बनाना पड़ता है। ना केवल किचन, उसका सिविल वर्क, उसका कंस्ट्रक्शन, उसका प्लम्बिंग वर्क, उसका इलेक्ट्रिक वर्क, सब कुछ कराना पड़ जाता है। तो लोग चाहते हैं कोई ऐसा सॉल्यूशन मिल जाए जहां पर किचन में प्रॉब्लम ही ना आए। ना केवल किचन, बाथरूम वैनिटीज, वार्डरोब्स, वहां भी यही प्रॉब्लम है।
दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर वो वुड का लगा भी लेते हैं ना, तो कुछ समय बाद, 2-3 साल बाद उनको उसको रिनोवेट करना पड़ता है और रिनोवेशन करने में बहुत अधिक पैसा इन्वेस्ट हो जाता है। इसीलिए जो लाइफस्टाइल इंडस्ट्री है ना, उसमें ऐसे प्रोडक्ट्स की डिमांड है जहां पर एक बार प्रोडक्ट लगाओ और लंबे समय तक टेंशन फ्री हो जाओ। तो ऐसा ही प्रोडक्ट जो कंपनी बनाती है वो है मेटास लाइफस्टाइल, जिसमें stainless steel modular kitchen, bathroom vanity और वार्डरोब का मैन्युफैक्चरिंग भी होता है, कस्टमर के इंस्टॉल भी करते हैं और एक्सपोर्ट भी करते हैं। अब मैंने आपसे कहा था ना फ्लाईलाइट बिजनेस पार्टनरशिप के बारे में बताऊंगा, लेकिन फ्लाईलाइट बिजनेस पार्टनरशिप को समझने से पहले ना इस मॉड्यूलर किचन के बिजनेस को या लाइफस्टाइल के बिजनेस को ट्रेडिशनल तरीके से कैसे किया था ये समझ लेते हैं। ध्यान रखिएगा, आप किसी भी बिजनेस को मॉडर्न और ट्रेडिशनल दोनों तरीके से कर सकते हैं, लेकिन हमें फिर भी अगर हम मॉडर्न तरीके से कर भी रहे हैं तो ये पता होना चाहिए कि उसका ट्रेडिशनल तरीका क्या है। ट्रेडिशनल तरीका क्या है? सबसे पहले एक्सक्लूसिव प्रीमियम फ्रेंचाइजी शोरूम आप खोलकर अपने कस्टमर्स के साथ डील कर सकते हैं। आज कोई भी कस्टमर है ना जो लाखों का प्रोडक्ट ले रहा है, आज अगर कोई किचन बनाता है 3-4 लाख रुपए से लेकर 18-20 लाख रुपए तक की अच्छी किचन बनती है। जो इतना पैसा इन्वेस्ट करता है ना वो शोरूम देखना चाहता है और शोरूम पर चाहता है मुझे बहुत सारा डिस्प्ले मिले। तो एक्सक्लूसिव प्रीमियम शोरूम बनाकर भी आप इस बिजनेस को कर सकते हैं। अगर कोई एक्सक्लूसिव प्रीमियम शोरूम बनाता है तो 2000 से 3000 स्क्वायर फीट का minimum area, floor area requirement है जहां पर पूरा डिस्प्ले शोरूम बनाओ, और इतना बड़ा शोरूम बनाने में 60 से 70 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट आता है। तब जाके कंज्यूमर उनके शोरूम पर आएगा, प्रोडक्ट को देखेगा, पसंद करेगा, फिर अपनी जरूरत के हिसाब से डिजाइन कराएगा। लेकिन इसी का छोटा एक मॉडल भी है, वो क्या है? Franchise model. और फ्रेंचाइजी शोरूम में क्या होता है, 1200 से 1500 स्क्वायर फीट एरिया लगता है और 30 से 35 लाख रुपए का कंप्लीट डिस्प्ले सेटअप बनाया जाता है। इस डिस्प्ले सेटअप को देखने के बाद एक बायर अपने प्रोडक्ट का ऑर्डर प्लेस करता है। इसका एक छोटा और प्रारूप भी है, वो क्या है? डीलरशिप शोरूम। कई बार कई जगह पर लोकेशन बहुत प्राइम होती है और उस प्राइम लोकेशन पे बड़े-बड़े जो स्पेसेस हैं वो अवेलेबल नहीं होते, तो वहां पर छोटा डीलरशिप शोरूम बना देते हैं। ज्यादातर वो लोग जिनके पास बैक एंड में कहीं बड़ा ऑफिस है, बड़ी जगह है, वो फ्रंट एंड पर डीलरशिप शोरूम खोल देते हैं। और डीलरशिप शोरूम में क्या चाहिए? 300 से 500 स्क्वायर फीट का एरिया और 12 से 15 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लगता है कंप्लीट डिस्प्ले शोरूम बनाने पर। उसके बाद वो बिजनेस में अर्निंग करना शुरू करते हैं। ट्रेडिशनल शोरूम में जब बड़ा एक्सक्लूसिव बनाते हैं ना, तो उसका 5 से 6 लाख रुपए पर मंथ का ऑपरेटिंग खर्चा होता है। जबकि अगर मैं एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी शोरूम की बात करूं तो 3 से 4 लाख रुपए पर मंथ का इनका ऑपरेटिंग कॉस्ट होता है। और यही बात अगर मैं डीलरशिप शोरूम की करूं तो पचास हजार रुपए से लेकर 1 लाख रुपए पर मंथ तक का ऑपरेटिंग कॉस्ट होता है। इतना इन्वेस्टमेंट करने के बाद, इतना ऑपरेटिंग कॉस्ट करने के बाद जो नेट प्रॉफिट कमाते हैं वो उतना ही होता है जितना एक एफएलबी कमा सकता है।
अब ये एफएलबी क्या है, आपको ये तो समझ में आ गया कि भाई ट्रेडिशनल तरीका क्या है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि इसी बिजनेस को एफएलबी के माध्यम से कैसे किया जाता है। एफएलबी मतलब flylight business partnership. Flylight business partnership ना एक ऐसा रोल मॉडल है जो एक मॉडर्न टेक्निक को दर्शाता है। आज बहुत सारे एचएनआई क्लाइंट ना शोरूम पर विजिट नहीं करते, वो ये चाहते हैं कि मुझे मेरे डोर स्टेप पर सारी फैसिलिटीज मिल जाए। और जो लोग इतने बड़े बड़े शोरूम बना के बैठे होते हैं वो ये नहीं सोचते कि भाई हम कंज्यूमर के वहां जाकर डील करेंगे। उनका उद्देश्य तो होता है भाई आ जाओ हमारे यहाँ, हमारे तो शोरूम बना हुआ है, यहाँ आओ देखो और पसंद करो। उसकी वजह से बहुत सारे ऐसे क्लाइंट जो शोरूम पर नहीं जाते, अपने घर पर अपने सप्लायर को बुलाते हैं, वो उनसे मिस हो जाते हैं। तो उसी का रोल मॉडल है that is FLB, Flylight business partnership. अब इसमें क्या है, नो स्पेस रिक्वायर्ड। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा शोरूम आपके ब्रीफ केस में आ जाता है। ये जो ब्रीफ केस है इसमें यहाँ पर व्हील लगे हुए हैं, तो हमने इसको डेफिनेशन दिया शोरूम ऑन द व्हील. अब देखिए, चाहे आपके डिस्प्ले में दस किचन लगे हों या पांच किचन लगे हों या डीलरशिप में दो तीन किचन लगे हों, कस्टमर देखता प्रोडक्ट और मटेरियल है, क्योंकि उसकी जरूरत के हिसाब से सारा मटेरियल डिजाइन किया जाता है और उस डिजाइन के हिसाब से उसको मैन्युफैक्चर करके क्लाइंट के इंस्टॉल किया जाता है। क्लाइंट तो देखना चाहता है सिर्फ एक सैंपल। तो हमने क्या डिजाइन किया, FLB, Flylight business partnership, showroom on the wheel. इसी के अंदर एक पूरा कैबिनेट, शटर, हार्डवेयर, एक्सेसरी और एक व्हील रूप में आपके पास होता है, जिसकी वजह से आप आसानी से किसी भी कंज्यूमर की कॉल को एंटरटेन कर सकते हैं। आपने सोशल मीडिया पर बहुत अधिक प्रमोशन किया, आपने फ्रेंड्स से, रिलेटिव से, आसपास के कंस्ट्रक्शन से, बिल्डर से, आर्किटेक्ट से, इंटीरियर डिजाइनर से बातचीत की, उन्होंने आपको कोई क्लाइंट रेफर किया। अब जैसे ही आपको क्लाइंट मिला, आपने क्लाइंट से टाइम फिक्स किया, उसके यहाँ जाकर सैंपल दिखाया और उसके यहाँ का मेजरमेंट लेकर वो मेजरमेंट कंपनी से शेयर किया, कंपनी ने पूरा प्रोडक्ट डिजाइन किया और डिजाइन करने के बाद कस्टमर को भेज दिया। अब कस्टमर ने अपने रिक्वायर्ड चेंजेस बताकर जो डिजाइन फाइनल की, जैसे ही डिजाइन फाइनल हुई, कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस किया और ऑर्डर प्लेस करते ही आपका सेल्स इंसेंटिव आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। वैसे तो नेट सेल्स इंसेंटिव जो है, जो कैश आपको मिलता है वो फाइव परसेंट है, लेकिन उसके अलावा पांच से सात परसेंट का एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स एंड बेनिफिट्स है। अब ये रिवॉर्ड और बेनिफिट्स अगर दोनों मिला लें तो दस से बारह परसेंट का मार्जिन आता है, दस से बारह परसेंट का नेट प्रॉफिट आता है। और एक शोरूम खोल लें, एक्सक्लूसिव शोरूम खोल लें या डीलरशिप शोरूम खोल लें, तब भी आपका जो नेट मार्जिन है वो दस पंद्रह परसेंट से अठारह बीस परसेंट तक का आता है। तो सोचिए चार पांच लाख रुपए महीने से लेकर एक डेढ़ लाख रुपए महीने तक खर्च करने के बाद भी वो लोग अट्ठारह से बीस परसेंट का मार्जिन कमाते हैं, जबकि एक पर्सन जो एफएलबी पार्टनर बनता है वो आसानी से बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, मतलब बिना भी बिना किसी स्पेस इन्वेस्टमेंट के आसानी से शोरूम ऑन द व्हील ले सकता है। अब शोरूम ऑन द व्हील की जो इन्वेस्टमेंट आती है क्या है, 35,000। ये जो 35,000 कॉस्ट है ना, ये इस पूरी कंप्लीट किट की है, जिसमें cabinet, shutter, hardware, accessory, catalogue, brochure और कंप्लीट प्रोडक्ट की ट्रेनिंग जो कंपनी आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करती है। भाई लीड कैसे जनरेट करनी है, लीड से बात कैसे करनी है, क्लाइंट के यहाँ विजिट करना है, सैंपल कैसे दिखाना है, सैंपल के बाद कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसकी ज़रूरत को कैसे समझना है, समझने के बाद उसकी डिजाइनिंग किस तरह से होनी है, डिजाइनिंग के जो चार्जेस मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं, कितने मिलते हैं, ये सारी चीज़ें कंप्लीट करने के बाद जैसे ही क्लाइंट ऑर्डर प्लेस करता है, कंपनी का काम होता है प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करके डायरेक्ट कंज्यूमर के यहाँ इंस्टॉल कर देना। अब मेन प्रश्न ये है कि एफएलबी बनने का क्राइटेरिया क्या है। अगर आप एफएलबी पार्टनर बनना चाहते हैं, फ्लाईलाइट बिजनेस पार्टनर बनना चाहते हैं, तो आपके पास कुछ स्किल्स होनी चाहिए। देखिए, जिनके पास शोरूम है ना, उन्होंने तो बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर लगाया हुआ है, सेटअप लगाया हुआ है, बहुत सारे इंप्लॉइज लगाए हुए हैं, काबिल इंप्लॉइज को अपॉइंट किया हुआ है और वो इंप्लॉय उनके बिहाफ पर काम करते हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता उनकी पर्सनल स्किल्स कैसी हैं, लेकिन अगर आप अपनी पर्सनल स्किल्स के बेस पर काम कर रहे हैं, सैंपल्स के साथ काम कर रहे हैं, तो आपके अंदर कुछ योग्यता होनी चाहिए। क्या? गुड कम्युनिकेशन स्किल्स। आपको बात करना बढ़िया तरीके से आना चाहिए, क्योंकि एच एन आई क्लाइंट से आप मिलने जा रहे हैं तो आपका बात करने का तरीका बहुत बेहतर होना चाहिए। उसके अलावा आप बिग ड्रीमर होने चाहिए, फास्ट लर्नर और हार्ड वर्कर। बिग ड्रीमर मतलब आपको ये ड्रीम आपके मन में होना चाहिए कि मुझे बड़े-बड़े क्लाइंट से डील करना है। फास्ट लर्नर, जो भी ट्रेनिंग कंपनी प्रोवाइड करती है उसको ठीक तरीके से आप ग्रैब करें। जितनी जल्दी आप चीजों को सीखेंगे और समझेंगे, उतना ज्यादा बेहतर तरीके से आप अपने कंज्यूमर को गाइड कर पाएंगे, और जितना बेहतर कंज्यूमर को गाइड एंड कन्विंस कर पाएंगे, उतनी पॉसिबिलिटी होगी कि वो आपके साथ डील करने के लिए तैयार हो जाए, क्योंकि आप शोरूम नहीं, आप शोरूम ऑन द व्हील लेकर जा रहे हैं, सिंगल सैंपल से आप काम कर रहे हैं, और बैकअप के लिए कंपनी के शोरूम्स भी हैं। अगर कंज्यूमर को लगता है मुझे क्लाइंट से आ, आ, कंपनी के शोरूम को देखना है, तो वो कंपनी के आउटलेट पर भी आ सकते हैं, लेकिन वो लीड आपके अकाउंट की आपके नाम पर रहती है। और हार्ड वर्कर होना चाहिए ताकि वो जगह जगह पर जाकर क्लाइंट से मिलकर उनके अकॉर्डिंग अपॉइंटमेंट फिक्स करके मिलके डील को आसानी से क्लोज कर सके। अगर आप लोगों से मिलने के लिए तैयार हैं तो ये एफएलबी का बिजनेस आपके लिए है, क्योंकि आज बहुत सारे फ्रेंचाइजी 60-70 लाख रुपए से लेकर 10-15 लाख रुपए तक इन्वेस्ट करके इस बिजनेस को करते हैं, जो बिजनेस केवल पैंतीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट में आप आसानी से कर सकते हैं। जरूरत है तो आपके अंदर वो जोश, जज्बा और जुनून होना चाहिए। इस तरह के हमारे एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी शोरूम्स बने हुए हैं, जैसे ये शोरूम बना हुआ है लगभग 2000 स्क्वायर फीट में है, ये शोरूम बना हुआ है लगभग 3500 स्क्वायर फीट में है, और बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है। लेकिन अगर आप एफएलबी पार्टनर बनते हैं ना, तो बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है। सिर्फ पैंतीस हजार रुपए में आप जितना काम एक ये शोरूम 60-70 लाख रुपए लगा के कर रहा है या 30-35 लाख रुपए लगा के कर रहा है, वो काम आप पैंतीस हज़ार रुपये की किट में कर सकते हैं। कंपनी की पूरी सपोर्ट रहेगी, ट्रेनिंग से रिलेटेड, काम करना कैसे है, लीड जनरेट कैसे करनी है, क्लाइंट से डील कैसे होगी, डील होने के बाद प्रोडक्ट इंस्टॉल कैसे होगा, सब कुछ कंपनी आपको सपोर्ट करेगी। अगर आप कंपनी के एफएलबी पार्टनर बनना चाहते हैं और एक ऐसी business opportunity में आना चाहते हैं जहां पर ग्रोथ की पॉसिबिलिटीज बहुत अधिक हैं, क्योंकि हमारे प्रोडक्ट की रेंज दो तीन लाख रुपए से शुरू होती है और चालीस पचास लाख तक का हम लोग प्रोडक्ट बनाते हैं। अब सोच लीजिए, अगर चालीस लाख का कोई प्रोडक्ट है और वहां पर आपका मार्जिन दस परसेंट है और महीने में एक भी डील अगर आप करते हैं तो आपको चार लाख रुपए की इनकम आती है। और ये तो मैंने एक एग्जांपल लिया है। कई बार एक ही बिल्डिंग में किचन, वैनिटी, वार्डरोब मिल जाती हैं, एक ही बिल्डिंग की चार चार फ्लोर एक साथ मिल जाती हैं और कई बार एक ही टावर के साथ साथ कई टावर्स मिल जाते हैं, तो काम करोड़ों का हो जाता है। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपका क्लाइंट किस तरह के प्रोडक्ट्स लेना चाहता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेटास ओवरसीज लिमिटेड के एफएलबी पार्टनर बनना चाहते हैं तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, दिए हुए बोर्ड पर जो नंबर हैं इन नंबर पर कॉल करें और अभी एफएलबी के सारी इंफॉर्मेशन लें। ध्यान रखिए, कहीं ऐसा ना हो कि आपका पड़ोसी आपसे पहले कॉल कर दे और वो आपके एरिया का एफएलबी पार्टनर बन जाए। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।